हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel success by Sameer पे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Dresser Course kya hota hai। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों या अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हों तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बगल में बेल आइकन है, उसे प्रेस कर दें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर वीडियो आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। दोस्तों, आप हमें सपोर्ट ज़रूर करें क्योंकि आपके लिए हम एक नए नए वीडियो का कंटेंट बनाते रहते हैं और अगर आपका सपोर्ट दिखा तो इससे भी ज़्यादा अच्छा अच्छा कंटेंट आपके समझ लाते रहेंगे। तो चलिए वक्त का विलम्ब न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं Dresser Course kya hota hai। तो दोस्तों, Dresser Course को सर्टिफिकेट इन मेडिकल ड्रेसर यानी CMD course के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप मेडिकल के क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हैं तो Dresser Course के बारे में ज़रूर सुना होगा। यह कोर्स बहुत ही शानदार कोर्स है और इस कोर्स के करने के बाद करियर में बहुत सारे अवसर प्रदान मिलता है। अब जानते हैं ड्रेस कोर्स की योग्यता क्या है। इस कोर्स को करने के लिए आपको अपनी मैट्रिक यानी दसवीं की परीक्षा पास होना ज़रूरी है। अगर आप बारहवीं भी पास हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यानी देखा जाए तो टेंथ पास और ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें एज की क्राइटेरिया दिया गया है कि इस कोर्स के करने के लिए आपकी न्यूनतम उम्र पंद्रह वर्ष होना चाहिए और अधिकतम उम्र की बात करें तो इसमें तीस वर्षों को रखा गया है। मतलब कैंडिडेट का उम्र एज पंद्रह वर्ष से तीस वर्ष के बीच होना चाहिए, तभी आप इस एग्ज़ाम मतलब इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। अब बात करते हैं ड्रेस कोर्स में प्रवेश की प्रक्रिया क्या होता है। दोस्तों, इस कोर्स में एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होती है। इस एंट्रेंस एग्ज़ाम को आपको पास करना पड़ेगा, तभी जाकर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि प्राइवेट से करने के लिए तो आपको प्राइवेट वाले डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं, वो भी आपके टेन ट्वेल्थ के मेरिट के हिसाब से। इसमें मेडिकल ड्रेसर में सर्टिफिकेट यानी CMD प्रवेश मेरिट के आधार पर होता है। भारत में ऐसे कई कॉलेज हैं जो आपको सीधे प्रवेश दे देते हैं। यानी आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज से करना है ड्रेसर का कोर्स तो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ेगा, जिसमें आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिलेगी। अगर आप प्राइवेट से करना चाहते हैं तो आपको प्राइवेट कॉलेज वाले डायरेक्ट मेरिट बेस यानी टेन ट्वेल्व के सर्टिफिकेट पे परसेंटेज के आधार पर एडमिशन देते हैं। अब बात करते हैं ड्रेस कोर्स कितने साल का होता है। दोस्तों, यह कोर्स आपका एक साल का होता है।
मतलब आप जिस कॉलेज में इस कोर्स को करेंगे वो कॉलेज में आपकी अवधि एक साल की होती है। आपको एक साल में ड्रेसर की पूरी जानकारी, नॉलेज और क्लिनिकल ट्रेनिंग दी जाती है। अब बात करते हैं Dresser Course यानी CMD प्रवेश के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या-क्या चाहिए। दोस्तों, इस एग्ज़ाम के लिए दस्तावेज की बात करें तो आपको दसवीं या बारहवीं की परीक्षा की मार्कशीट और पास सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। और बात करें तो आपके पास जन्मतिथि का प्रमाण पत्र, विद्यालय छोड़ने का प्रमाण पत्र यानी आपके पास सीएलसी या एसएलसी होना आवश्यक है। उसके बाद स्थानांतरण प्रमाण पत्र, उसके बाद बात करें तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट, उसके बाद बात करें तो अस्थायी प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र। अगर आप विकलांग हैं तो आपके पास विकलांगता का प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। उसके बाद आपको प्रवासन प्रमाण पत्र यानी आवास प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। अब बात करते हैं Dresser Course की फ़ीस कितनी होती है। दोस्तों, Dresser Course की फ़ीस सरकारी और निजी संस्था में अलग-अलग होती है। Dresser Course यानी CMD की औसत फ़ीस पचास हज़ार से एक लाख रुपए तक होती है। अब बात करते हैं Dresser Course का सिलेबस क्या-क्या होता है। दोस्तों, मेडिकल ड्रेसर में सर्टिफिकेट यानी CMD course एक वर्ष का होता है। CMD में निम्नलिखित विषयों को पढ़ाया जाता है, यानी आपको life science, anatomy and physiology, जीवन विज्ञान, dressing, medical instrument, chemical solution and sterilization, pharmacology, practical and viva. ये जो सब्जेक्ट है, मैंने इस जो सब्जेक्ट बताया, आपको एक साल में ये सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। अब बात करते हैं Dresser Course करने के बाद नौकरी कहाँ-कहाँ कर सकते हैं। दोस्तों, इस कोर्स के बाद आप सरकारी संस्था और निजी संस्था में कार्य कर सकते हैं। CMD course के बाद आप निम्नलिखित पदों पर कार्य कर सकते हैं, जिसमें आप स्टाफ नर्स, स्वास्थ्य कार्यकर्ता, स्कूल की नर्स, सामुदायिक स्वास्थ्य नर्स, होम नर्स, औद्योगिक नर्स, वार्ड नर्स के अंतर्गत आप कार्य कर सकते हैं। अब जानते हैं Dresser Course के बाद सैलरी कितना मिलता है। दोस्तों, इस कोर्स के बाद आप निजी और सरकारी संस्था में कार्य कर सकते हैं। Dresser Course के बाद शुरुआत में आपको निजी संस्था में आठ से दस हज़ार रुपये प्रति महीने दी जाती है और सरकारी संस्था की बात करें तो उसमें आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाता है। सैलरी की बात करें तो इनमें ज़्यादा कम हो सकती है। ये आपको जिस तरह का जॉब होगा और जिस तरह का संस्थाएं मिलेगी उस पर डिपेंड करता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना कि Dresser Course kya hota hai. अगर आप मेडिकल में ड्रेसर के कार्य करना चाहते हैं तो आपको CMD course आपके लिए सबसे अच्छा विकल्प साबित होगा।
मैंने इस वीडियो के ज़रिए आपको CMD course के बारे में विस्तार से बता दिया है। फिर भी अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। इस कोर्स के बारे में आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।